दो मिनट वाली बात आपको याद है ना कि दो मिनट में क्या कुछ होता है दो मिनट सियासत के अंदर बहुत ही महत्पून होता है और दो मिनट वाले नेता जी भी आपको याद होंगे लेकिन इसी दो मिनट ने नेता जी की कैरियर खराब कर दी हालात यह हुए कि सपने तूट गए अब नेता जी क्या करेंगे इस दो मिनट की मुहलत ने उनके केरियर पर ब्रेक लगा दिया दरसल इस दो मिनट की देरी नहीं नेता जी को बिधान सभा जाने से रोख दिया जी यहां दो मिनट के देरी से निर्वाची पताधिकारी के सामने पहुँशे नेता जी को दो मिनट में ही नेप्टा दिया गया कि आपका वक्त खत्म हो गया है अब आप फॉर्म नहीं भर सकते हैं कि पुरा माज़रा आप को समझाते हैं कि आखिर नेताजी के दो मिनेट वाली कहानी क्या है। बिहार में अगर आप किसी को dismiss को बोलियेगा कि दो मिनेट आ जा जाइए तो हर कोई समझ जाएगा कि दो मिनेट का मतलब क्या होता है। Papastare और सियासत में इस double minute का बहुति भेलुई है तो किस 2000 की खाऔगी ने देश को बता दिया है कि fondo निइत में क्या क्या हो जाता है। वैसे तोदो मिनिट में amigo भी बन जाती है लेकिन बात हम ना मैगी की कर रहे हैं और ना ही विहार की सियासत भी कर रहे हैं बलगे हम तो बात कर रहे हैं बिधान सबाद चुनाव की देश में दो राज्यव में चुनाव हो रहे हैं एक महरास्त दूसरा जारकन और इसके साथ देश के कई हिस्सों में निर्वाजन पतादिकारी के दफ्तर बना हुआ था आप पहुंच गया अब मिरवाची पतादिकारी के सामने जब दो मिनट की देरी से पहुंचे दून्होंने पेपर लेने से इंकार कर दिया आपका फॉर्म नहीं एक्सेप्ट किया जाएगा क्योंकि जो समय थी वह बीत गई उसे बीते दो मिनट गुजर चुके हैं काफी मिननत के बाद भी नेता जी दो मिनट के बाद फॉर्म मैं भरवा पाएं। कहानी महाराश्य विधानसभा के एक चीट पर नवानकन करने पहुँशे एक पार्टी के ओमिद्वार के साथ यह पुरा माजरा हुआ है रहले कि आपको बिस्तार से बढ़ते हैं कि आकर पूरा माजरा पूरी बाते concept क्या है कि दर सल क्यों दो मिटर की देरी परी और यह उमीदवार कौन थे हैं यह उमीदवार देश के बड़ी पार्टी के नेता थे और सर नेताओं के लेट आने जाने का सिलसला तो आपने कई बार सुना होगा लेकिन इस बार यह लेट महांगा पर गया महराज की नाकपूर सेंटरल सीट पर जम कर ड्रामा हुआ कबार है कि कॉंग्रेस के पुर्वनेता और राज सरकार में मंत्री रह चुके अनिस अहमद महज कुछ मिनट की देरी के चलते नमंकन दाखिल नहीं कर सके हाला कि उन्होंने इसके लिए कई परिसानियों का हवाला दिया लेकिन उनका नमंकन अधिकारियों ने श्रीकार नहीं क्या इस वज़ा से अब वो चुनावी दंगल से बाहर होके हैं जानकारी के मुताबिक ये नेता जी कॉंग्रेस के साथ चार दसक तक अपना रिस्ता जोड़े रखे थे और विभिन पदों पर काम कर रहे थे लेकिन अब इन्होंने कॉंग्रेस से अपना रिस्ता तोड़ दिया और भी भी ए से यानि वंचित बहुजन अगारी दल के वो उमिद्वार के तोर पर अपना नमंकन पत्रत दाखिर कर में पहुशे थे अनिस अहमद इस बीच बताते हैं कि तीन बजय की डेडलाइन चूक जाने के कारण रिटार्निक अधिकारियों ने मेरा नमंकन स्विकार नहीं किया यह भी पताया रहा है कि सुबह से लेकर नमंकन की अंतिम समय तक आहमद की गयर मवजूद्गी के चलते कई तरह की अटकले लगती भी रही थी अनिस आहमद ने इस पूरे एमबामले पर नहीं बताया कि रोड बंद होना एक बड़ी वज़ा थी जो ट्रैशिक जाम की समस् मौके पर दस्तवेजों के अंदर कई प्रकार की तूटी थी वो रहा गई थी और इन तमाम चीजों को दूस्त कराते कराते जो वक्त है वो पुजर गया और इस बीच कुछ मिनट की देरी से पहुंचे नेता जी का नमंकन पत्र नहीं भरा गया इस बीच उन्होंने अपनी तरीके की परिशानी से घिर गया थे हलाकि कॉंग्रेस से निकल कर उन्होंने एक नई पार्टी के साथ अपने केरियर की शुरुवात की थी लेकिन शुरुवात में ही उन्हें एक बड़ा जटका लगा क्योंकि ना उनकी पार्टी के बैंक के खाते खुल पाएं और ना ही उन्हें एन उसी मिल पाया जिस वजह से उन्हें देर हो गया इधर अब नाकपुर सेंट्रल सीट से कोई प्रतिनिती अब नहीं रहा उनकी पार्टी के जिसका फायदा आप कॉंग्रेस पार्टी को मिल सकता है इस रिपोर्ट के मुदाबिक जनकारी है कि कई लोगी शुना नाटी के प्रमुक्ष जो थे प्रकास अमवेट्पे के उपष्टिती में अहमद को पार्टी में सामिल किया गया था अब राज्य विधान से वाचुनाव में नाकपुर मद्धिनिवाचन छेत में उमिद्वारी होसना जब होई उसके बास से वह तैयारी कर रहे हैं अब पूरा माजरा है कि आखिर जो नाकपुर का सेंट्रल सीट है यहां से कोई उमिद्वार क्यों नहीं मैदान में उतरना चाहता है क्योंकि महराश की नाकपुर सेंट्रल सीट पर जो ड्रामा है वो निकल कर सामने आया इस सीट से पहले कॉंग्रेस के साथ इनका 40 सालों का रि लेकिन और देडियारी कारणों से वो फॉर्म नहीं बरता है अब उनके फॉर्म नहीं बरने के वज़े से महराश्ट की स्यासेत में दो तरह की चर्चाहन एक किया तो फॉर्म नहीं भरना चाहते थे दूसरा क्या सच में इस तरीके की बड़ी गड़वड़ी होगी खर ये तो एक उधारन है महराश्च के एक नेता जी कर लेकिन बहार में अगर आप कहीं जाते हैं और दो मिनट के लिए किसी को बिलाते हैं तो फिर इसकी कहानी नहीं हो जाती है और लोग बड़े ही कुछता है वो करता है इसलिए तो एक और मिठाई का टबा अलग से लाया हूँ अपने पुर्णिया में घर ले लिया है पुर्णिया के e-homes panorama में पूर्णिया में panorama group लेकर आये हैं e-homes panorama बड़ा घर, आलिशान, जिंदगी और अत्यादुनिक सुविधाओं के सब अड़े अड़े आप क्यों मूमीठा करवा रही हो क्योंकि हम घरवापसी जो कर रहे है घरवापसी की खुशी पूर्णया में E-Homes Panorama के संग E-Homes Panorama Luxurious Lifestyle Redefined